नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज हम एक ऐसे स्थिति के बारे में बात करेंगे जो कदाचित असंभव है। अगर पृथ्वी से oxygen गायब हो गया तो क्या होगा, यह कैसे हो सकता है और इसके प्राकृतिक और मानवीय प्रभाव क्या हो सकते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सभी जानते हैं कि oxygen हमारे जीवन के लिए कितना महत्वपूर्ण है। यह हमारी श्वसन प्रक्रिया का हिस्सा है और हमारे शरीर के सभी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए आवश्यक है। यहां हम एक काल्पनिक स्थिति पर चर्चा करेंगे। क्या होगा अगर पृथ्वी से oxygen कायम रूप से गायब हो जाए? अगर ऐसा होता तो क्या होता? आइए जानते हैं। कुछ पॉइंट। एक, जीवन का खतरा। बिना oxygen के हमारे शरीर को श्वास लेने के लिए आवश्यक श्वास कोण, लंग्स की जरूरत होती है। बिना oxygen के हम जल्द ही बिना जाने ही खतरे में हो सकते हैं और मृत्यु हो सकती है। दो, जीवन के गतिविधियां बंद हो जाएंगी। Oxygen के बिना हमारे शरीर के सभी गतिविधियां प्रभावित होंगी और हम बिना जाने ही आपातकालिक स्थितियों में आ सकते हैं। तीन, मानव जीवन की पूंजी में तब्दीली। Oxygen के अभाव में पृथ्वी पर जीवन की सारी प्रकृति को प्रभावित करेगा, जिससे खाद्य श्रेणियों, पानी और मौसम की तब्दीली हो सकती है। चार, प्राणियों का नुकसान। जानवरों, पक्षियों और अन्य प्राणियों के लिए भी oxygen बिना न सिर्फ जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि यह उनके जीवन के लिए भी आवश्यक है। यदि oxygen अचानक पृथ्वी से गायब हो जाए तो यह मानव स्वास्थ्य के लिए विपरीत परिणाम देगा। कैसे, आइए जानते हैं। तुरंत अस्तित्वहीनता। बिना oxygen के मानव श्वास नहीं ले सकेंगे, जिससे कुछ मिनटों के भीतर सस्ताई होगी। इससे मानव जीवन की त्वरित हानि होगी। स्वास्थ्य प्रभाव। Oxygen की कमी से सस्ताई के पहले यह समझ में नहीं आने वाले तंत्र, चक्कर और होश की गवाही देगी। कुशल स्वास्थ्य समस्याएं। Oxygen की लापरवाही ब्रेन डैमेज और अंग की सफलता नकार सकती है। हर कोशिका के फंक्शन के लिए oxygen आवश्यक है। खाद्य श्रृंखलाओं का गिरावट। पारिस्थितिकीय प्रणालियों की विघटन से खाद्य श्रृंखलाएं टूट सकती हैं, जिससे जीवन के लिए उपलब्ध खाद्य प्रजातियों को प्रभावित किया जाएगा। माइक्रोबियल जीवन में परिवर्तन।
Oxygen की अभावशीलता की वजह से अग्नाशय जीवाणु जो oxygen के बिना रह सकते हैं, प्रमुख हो सकते हैं। इससे माइक्रोबियल समुदायों में परिवर्तन हो सकता है, जिसके अज्ञात परिणाम हो सकते हैं। समुद्र में मरी जगहें। समुद्रों में oxygen की कमी से मरी जगहें बन जाएंगी, जहां समुद्री जीवन नहीं जीवित रह सकेगा। इससे मत्स्य पालन और समुद्री पारिस्थितिकीय प्रणालियों पर प्रभाव पड़ेगा। इस दुखद स्थिति में जीवन के लिए बचाव की कुछ संभावित रणनीतियां शामिल हो सकती हैं। आइए जानते हैं वह रणनीतियां क्या हो सकती है। पहली रणनीति कृत्रिम oxygen उत्पादन। कृत्रिम oxygen उत्पादन एक प्रक्रिया है जिसमें oxygen को बिना प्राकृतिक प्रक्रिया के तैयार किया जाता है। यह प्रक्रिया वैज्ञानिक और तकनीकी उपयोग करके किया जा सकता है और अक्सर इसे oxygen उत्पादन यंत्रों के माध्यम से किया जाता है। दूसरी रणनीति, भूमिगत निवास। मानव अस्तित्व के लिए नियंत्रित oxygen स्तर बनाए रख सकने वाले गृहनिर्मित भूमिगत निवास स्थल बनाना होगा, जहां पर पहले से ही oxygen की पूरी तैयारी करनी होगी, जैसे पेड़ पौधे लगाए रखने होंगे, जिसे इस स्थिति से आसानी से बचकर निकाला जा सकता है। तीसरी रणनीति, आधुनिक उपकरण निर्माण, विशेषकर oxygen की प्रतिबद्ध आपूर्ति प्रदान करने वाले विशेष उपकरण या सुरक्षा उपकरण डिजाइन करने होंगे, जैसे oxygen सूट और ऐसे अलग-अलग उपकरण निर्माण करने आवश्यक होंगे, जिससे कुछ मानव जीवित रह सके। ध्यान देने वाली बात है कि पृथ्वी से oxygen पूरी तरह से गायब होना केवल काल्पनिक है और यथार्थ में यह साइंटिफिक रूप से संभव नहीं है, क्योंकि oxygen पृथ्वी के वायुमंडल में एक मौलिक तत्व है और हमारे जीवन के लिए जरूरी है। तो दोस्तों, यह थी हमारी काल्पनिक स्थिति जहां पृथ्वी से oxygen गायब हो जाता है। इस सीख भरी चर्चा से हम समझते हैं कि हमारे जीवन के लिए oxygen कितना महत्वपूर्ण है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाकर हमारे चैनल को सपोर्ट करें। और अगर आपके पास किसी और विषय पर चर्चा की आवश्यकता हो तो कृपया कमेंट करें, हम आपके सुझाव का स्वागत करेंगे। धन्यवाद आपका समय देने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। जल्द ही फिर मिलेंगे। धन्यवाद।